हेलो, welcome back. स्वागत है आपका फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम लोग नया वीडियो स्टार्ट करने वाले हैं। जैसा कि पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था कि हम लोग Franchising स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलो हम लोग यहाँ पर दो लोगों के बारे में बात करते हैं, पहले दो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करते हैं। एक है शांतिलाल। शांतिलाल एक ऐसा पर्सन है जो नया बिजनेस शुरू करना चाहता है। क्या? जो एक नया बिजनेस शुरू करना चाहता है, लेकिन शांतिलाल के पास में पैसा बहुत कम है। शांतिलाल के पास में पैसा बहुत कम है। शांतिलाल थोड़ा डरपोक किस्म का व्यक्ति है। वो कहता है कि मैं, मेरे पास पैसा भी बहुत कम है, बिजनेस शुरू करना चाहता हूँ और मैं रिस्क नहीं लेना चाहता किसी भी तरह का। इसका मतलब क्या कि मैं स्टार्टअप करूंगा, मैं पैसा लगाऊंगा, हो सकता है मेरा पैसा डूब जाए। मेरे पास पैसा भी कम है, मैं रिस्क भी कम लेना चाहता हूँ और मेरे पास बिजनेस की नॉलेज भी बहुत कम है। और वो बेसिकली जैसा कि यहाँ पर मेंशन है, वो टायर का बिजनेस करना चाहता है, ठीक है। वो चाहता है कि मुझे प्रॉफिट हो जाए without any kind of risk, मतलब थोड़ा बहुत रिस्क हो तो कोई इशू नहीं है, लेकिन मुझे प्रॉफिट हो जाए। तो उसके माइंड में एक आइडिया आता है, क्यों ना मैं इस एमआरएफ के पास जाऊं, क्योंकि वो टायर का बिजनेस शुरू करना चाहता है। वो चाहता है कि मैं अपना बिजनेस शुरू करूंगा तो मेरे को अपना ब्रांड एस्टेब्लिश करने में टाइम लगेगा, अपनी क्रेडिबिलिटी बनाने में टाइम लगेगा, अपनी गुडविल बनाने में टाइम लगेगा, फिर प्रॉफिट्स भी धीरे धीरे करके आएंगे। लेकिन शांतिलाल को तो सब्र ही नहीं है। शांतिलाल एमआरएफ के पास जाता है। शांतिलाल एमआरएफ से बोलता है कि एमआरएफ, एमआरएफ, मैं आपका प्रोडक्ट बेचना चाहता हूँ। क्या मैं आपका प्रोडक्ट बेचना चाहता हूँ, आप मुझे अपना प्रोडक्ट बेचने का एक्सक्लूसिव राइट दे दो। एमआरएफ बोलता बहुत अच्छी बात है, आप कौन हो, मैं आपको जानता नहीं हूँ या कोई भी सब चीजें, क्योंकि एमआरएफ एक चेन्नई बेस्ड कंपनी है, हाई गुडविल कमाती है, हाई प्रॉफिट कमाती है। और हाँ, एमआरएफ भी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहती है, लेकिन एमआरएफ हर एक को ऐसे थोड़ा उठा करके अपना लीगल राइट दे देगी। <clears throat> तो वो शांतिलाल की लोकेशन पर जाती है, शांतिलाल की लोकेशन में जाकर के देखती है कि शांतिलाल क्या वाकई में ही मेरा प्रोडक्ट बेचने के लायक है, क्योंकि आप सब जानते हैं एमआरएफ के जितने भी अपने आसपास जो भी आपने स्टोर्स देखे होंगे वो एमआरएफ के मालिक तो नहीं चला रहे। तो इसी प्रोसेस को, इसी प्रोसेस को समझाना है मुझे आपको कि ये प्रोसेस क्या होता है। जब एक ऑनर अपने नाम को यूज करने का एक लीगल राइट दे देता है किसी दूसरे रिटेलर को या दूसरी ऑर्गेनाइजेशन को, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को कहते हैं हम लोग Franchising. एमआरएफ शांतिलाल की जगह पर जाएगा, उसको देखेगा कि उसकी लोकेशन क्या है, उसका सेटअप क्या है, वो कैसे काम करना चाहता है। उसके बाद एमआरएफ अलाउ कर देगा कि हाँ, आप मेरे नाम को यूज करके मेरा प्रोडक्ट बेच सकते हो और प्रॉफिट अर्न कर सकते हो, लेकिन इसके बदले में आपको मुझे कुछ पैसा देना होगा इन टर्म्स ऑफ रॉयल्टी।
तो जो पैसा एमआरएफ शांतिलाल से लेगा, हर महीना लेगा या हर साल लेगा या जितना प्रोडक्ट बिकेगा उस पर लेगा, वो इनका म्यूचुअल एग्रीमेंट पर डिपेंड करता है। तो दोनों के बीच में जो ये प्रोसेस शुरू हुआ, दोनों के बीच में जो ये अरेंजमेंट हुआ, इसी अरेंजमेंट को बोला जाता है Franchising. क्लियर है यहाँ तक? चलो, तो जैसे कि यहाँ पर हमने अभी पढ़ा Franchising किसे कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग ये देखते हैं, अब एक एमआरएफ है और एक शांतिलाल है। अब ये एमआरएफ है और ये शांतिलाल है, इनका अब नाम चेंज हो जाएगा एग्रीमेंट में। एग्रीमेंट में नाम चेंज होने का मतलब नहीं कि एमआरएफ का नाम चेंज होकर कुछ और पड़ जाएगा। एग्रीमेंट के बिहाफ पर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर दो पार्टीज बन जाती हैं, एक एमआरएफ और दूसरा शांतिलाल। एमआरएफ के ब्रैकेट में लिखा जाएगा एमआरएफ जो है फ्रेंचाइजर बन गया है। क्या बन गया है? फ्रेंचाइजर। और इस केस में जो शांतिलाल है वो बन गया है फ्रेंचाइजी। कौन बन गया है? Franchisee. Franchisor MRF, franchisee Shantilal. और शांतिलाल ने क्या करा? शांतिलाल ने एमआरएफ की फ्रेंचाइज बाय करी है। शांतिलाल ने एमआरएफ की फ्रेंचाइज बाय करी है। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। एक छोटा सा और हाइपोथेटिकल एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं यहाँ पर कि Franchising कैसे काम करती है। यहाँ पर एक B plus private limited pharmaceutical एक यूनिट है जिसका एक immunity booster B plus product आता है। जो ये प्रोडक्ट है ये ट्रेडमार्क्ड प्रोडक्ट है। ट्रेडमार्क का मतलब है कि इस प्रोडक्ट को आ, कोई दूसरा तो बना सकता है लेकिन सेम नाम से नहीं बेच सकता। बात समझ रहे हो मेरी? टूथपेस्ट कोई भी बना रहा है, दंत कांति बना रहा है, पेप्सोडेंट उसका ब्रांड नेम है, दंत कांति ने पतंजलि बना रहा है, दंत कांति दंत कांति उसका ब्रांड नेम है, पेप्सोडेंट ब्रांड नेम है, क्लोजअप ब्रांड नेम है, टूथपेस्ट तो कोई बना रहा है, इम्यूनिटी बूस्टर भी कोई भी बनाएगा लेकिन बी प्लस के नाम से कोई नहीं बेचेगा। That is called trademarked product. एक ये लीगल राइट है बी प्लस के पास में, ये बी प्लस प्राइवेट लिमिटेड के पास में कि ये बी प्लस के नाम से केवल यही कंपनी बेचेगी। अब ये अपने खुद के ब्रांड को, अपने खुद की कंपनी को एक्सपेंड करना चाहती है। तो उसने देखा कि यहाँ पर दिल्ली में कुछ रिटेलर्स हैं, मुंबई में कुछ रिटेलर्स हैं, चेन्नई में और केरला में कुछ रिटेलर्स हैं जो इस काम को करना चाहते हैं और इस ब्रांड को बेचना चाहते हैं बी प्लस को। तो इसी तरह से बी प्लस के ब्रांड को बेचने के लिए एक्सक्लूसिव राइट दिया जाता है इनको सबको लोकल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। क्लियर है ये बात? और इसी तरह से जितने भी ये रिटेलर्स हैं, ये सारे के सारे जितने भी हैं, ये सारे के सारे जो भी हमारा फ्रेंचाइजर है बी प्लस प्राइवेट लिमिटेड, इसको रॉयल्टी पे करेंगे इन टर्म्स ऑफ मनी। यहाँ तक सिंपल बात समझ में आती है। तो हम लोग अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए अगर हम लोग फ्रेंचाइजर, तो हम लोग अलग अलग स्टेट में अपनी फ्रेंचाइज सेल कर सकते हैं। किसको सेल करेंगे फ्रेंचाइज? फ्रेंचाइजी को। यहाँ तक क्लियर है। चलो <clears throat> अब आता है फ्रेंचाइज एग्रीमेंट में क्या क्या चीजें होती है, उसका मेन इंग्रेडिएंट्स क्या क्या होते हैं। सबसे पहला आता है कॉन्ट्रैक्ट एक्सप्लेनेशन। कॉन्ट्रैक्ट एक्सप्लेनेशन एक पार्ट है हमारा फ्रेंचाइज एग्रीमेंट का सबसे पहला। उसमें बेसिकली ये एक एग्रीमेंट का आउटलाइन होता है। इसमें होता क्या है, इसमें कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होता है वो दिया हुआ होता है। मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का मतलब क्या होता है, यहाँ पर दो ही पार्टीज है, फ्रेंचाइजर और फ्रेंचाइजी। मैन्युफैक्चरिंग का मतलब है कि अगर एमआरएफ है, अगर वो अपना जो प्रोडक्ट है उसको सेल करने के लिए फ्रेंचाइजी को देता है, तो इस केस में क्या फ्रेंचाइजी टायर बनाएगा, इस केस में क्या फ्रेंचाइजर टायर बना के फ्रेंचाइजी को सप्लाई करेगा। तो वो एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होता है, उसमें क्लियरली मेंशन होता है कि प्रोडक्शन कौन करेगा। जैसे एमआरएफ के केस में तो टोटली जो प्रोडक्शन होती है वो तो हेड ऑफिस से प्रोडक्शन होकर के आता है, चेन्नई से माल बन करके अलग अलग स्टेट स्टेट्स में सप्लाई होता है, अलग अलग जो भी फ्रेंचाइजी है वहां पर सप्लाई होता है और फिर फ्रेंचाइजी उसको आगे बेचती है। कोई भी फ्रेंचाइजी टायर तो नहीं बनाती है। तो इसी तरह से अलग अलग, जैसे मैकडी की हम लोग बात करें, मैकडी में सारा प्रोसेस, अब मैकडी थोड़ा भेजेगा बर्गर बना के या सॉसेज बना करके, वो तो नहीं भेजेगा ना। तो उस केस में क्या होता है, यहाँ पर फ्रेंचाइजी को माल, कुछ माल फ्रेंचाइजी बनाती है, कुछ फ्रेंचाइजर भेजते हैं। तो इस तरह से ये सारा का सारा आउटलाइन मैन्युफैक्चरिंग का जो प्रोसेस है वो क्लियरली मेंशन होता है कॉन्ट्रैक्ट एक्सप्लेनेशन में। उसी के साथ में जो ट्रेनिंग और ऑनगोइंग सपोर्ट होता है कि टेक्निकल सपोर्ट, कई सारी चीज़ों में टेक्निकल सपोर्ट की भी रिक्वायरमेंट होती है। जरूर थोड़ा कि हम लोग सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स की बात कर रहे हैं, यहाँ पर सर्विसेज की तो बात कर सकते हैं ना हम लोग। तो सर्विसेज में हमें ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल स्कूल है, स्कूल एक ऑर्गेनाइजेशन है, अगर वो अपनी फ्रेंचाइजी किसी को बेचता है तो वहां पर जो स्टाफ है, वो जो स्टाफ है उसका ऑपरेशंस कैसा है, वो किस तरह से पढ़ाते हैं, पूरे साल में किस तरह से एग्जाम्स ऑर्गेनाइज होते हैं या क्या सारा प्रोसेस है, उसके बारे में एक ट्रेनिंग सपोर्ट, एक ट्रेनिंग सपोर्ट और ऑनगोइंग सपोर्ट यहाँ पर क्लियरली मेंशन होता है इस कॉन्ट्रैक्ट एक्सप्लेनेशन में, ठीक है। नेक्स्ट आता है ऑपरेशन मैनुअल। ऑपरेशन मैनुअल का मतलब होता है कि फ्रेंचाइजर की जो भी कोई पॉलिसीज होती हैं या फ्रेंचाइजर कुछ भी चेंज करना चाहता है अपने प्रोडक्ट के अंदर, तो वहां पर फ्रेंचाइजी को भी चेंज करना पड़ेगा। अगर फ्रेंचाइजर चाहता है कि मैं अपने प्रोडक्ट प्रोडक्ट के प्राइस में कुछ चेंज करूं, तो वहां पर फ्रेंचाइजी को भी उस प्रोडक्ट में चेंज करना पड़ेगा, उसके प्राइस में चेंज करना पड़ेगा। और ये जो प्राइस है सेम होने चाहिए, ऐसा नहीं कि फ्रेंचाइजी उसको अलग रेट पर बेच रहा है, फ्रेंचाइजर वो अलग रेट पर बेच रहा है, नहीं, रेट्स भी क्या होने चाहिए इनके, सेम होने चाहिए। फिर आता है कि इसी के अंदर फ्रेंचाइजी को जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, दोनों के बीच में जो म्यूचुअल एग्रीमेंट हुआ है वो सारे कॉन्फिडेंशियल रखने पड़ते हैं। या अगर हम लोग बात करें कोई फूड मेकिंग कंपनी है, मैकडी की बात कर लेते हैं, जो उसका जो रेसिपी है किस तरह से बनाया जाता है, किस तरह से जो प्रोसेसिंग होती है, उन सब चीज़ों को भी कॉन्फिडेंशियल रखा जाता है। <clears throat> नेक्स्ट आते हैं हम लोग प्रोप्राइटरी स्टेटमेंट्स पर। प्रोप्राइटरी स्टेटमेंट का मतलब होता है मार्केटिंग और एडवर्टीजमेंट प्रोसीजर के बारे में बात की जा रही है, किस तरह से मार्केटिंग करनी है ये फ्रेंचाइजर बताता है फ्रेंचाइजी को कि मार्केटिंग के अंदर बेसिकली यहाँ पर अकॉर्डिंग टू अभी आप क्लास ट्वेल्थ के हिसाब से फोर पीस की बात हम लोग कर, कर लेते हैं, product, price, place and promotion. किस तरह से आपको प्रमोशन करना है, कितना प्राइस रखना है, आपको डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कैसा रखना है, उन सब चीज़ों के बारे में कॉन्ट्रैक्ट में दिया होता है। फिर एडवर्टीजमेंट प्रोसीजर के बारे में, सोशल मीडिया यूज करना है, प्रिंट मीडिया यूज करना है, अगर प्रिंट मीडिया यूज करना है या सोशल मीडिया यूज करना है तो उसका जो नेशनल टीवी पर एडवर्टीजमेंट होती है वो कौन देता है, वो फ्रेंचाइजर उसका खर्चा करता है। जैसा कि यहाँ पर मेंशन है, यहाँ पर एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है, ओटीटी प्लेटफॉर्म अमेजन प्राइम, अगर उस पर बी प्लस इम्यूनिटी बूस्टर की एडवर्टीजमेंट आती है तो उसका कितना खर्चा जो है फ्रेंचाइजी भी देगा। ऐसा तो है नहीं कि सारा बेनिफिट फ्रेंचाइजर को हो रहा है, बेनिफिट तो फ्रेंचाइजी को भी तो हो रहा है ना। फ्रेंचाइजी इन द सेंस तो अलग अलग दिल्ली में, मुंबई में, केरला में जितनी भी ब्रांचेज ओपन हुई है B B plus immunity booster जो जो ये लोग बेच रहे हैं, तो ये फ्रेंचाइजी भी कितना पार्ट कंट्रीब्यूट करेगी इस एडवर्टीजमेंट का, कितने रुपए फ्रेंचाइजर को इस पार्ट में देगी, वो सब भी इसमें मेंशन होता है, ठीक है। और फिर आता है लास्ट में ongoing site maintenance. Ongoing site maintenance का मतलब होता है कि फ्रेंचाइजी का जो भी आउटलेट है या फ्रेंचाइजी जहां पर भी अपना सामान बेचती है या जो भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, उसका इंटीरियर या हम लोग बात करें कि उसका स्ट्रक्चर कैसा है, वो लोकेशन कैसी, को, कोई ऐसी लोकेशन तो नहीं कि बहुत बुरी लोकेशन है, पता लगे फ्रेंचाइजर बोले यार मैंने तो आपको काम करने के लिए Franchising, फ्रेंचाइजी बेची, फ्रेंचाइज बेचा है मैंने आपको, लेकिन आपने तो मेरी गुडविल ही और ख़राब कर दी। तो उसकी लोकेशन, उसका फर्नीचर, उसका इंटीरियर, उसका वे ऑफ गिविंग सर्विसेज या वे ऑफ प्रोवाइडिंग फूड या जो भी सब चीज़ें हैं वो सारी चेक करनी होती है। उसके अंदर क्लियरली मेंशन होता है कि आपकी किस तरह की लोकेशन होनी चाहिए, किस तरह का आपका फर्नीचर होना चाहिए, किस तरह का आपका इंटीरियर होना चाहिए, किस तरह आपका आपका इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। क्लियर है यहाँ तक सबको कि फ्रेंच, अभी तो हमने बेसिक पढ़ा इसके अंदर, ठीक है। अभी हम लोग आगे इसके एडवांटेजेस पढ़ेंगे, डिसएडवांटेजेस पढ़ेंगे और पढ़ेंगे हम लोग Franchising के बारे में आपकी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.